haryana panchayat chunav को लेकर उम्मीदवारों के लिए एक और खुशखबरी है, पर ये खुशखबरी कितने लंबे समय तक रहने वाली है ये हम इसमें कुछ नहीं कह सकते। ये सिर्फ सरकार के ऊपर डिपेंड है कि वो कितने लंबे समय तक उम्मीदवारों को खुश रख सकती है। और एक दिन में दो खबर आ जाती है, एक में तो ये आता है कि चुनाव अभी नहीं होंगे और दूसरी में ही उसी वक्त एक और भी खबर आ जाती है कि चुनाव अभी हो जाएंगे। तो ये बिल्कुल रिवर्स हो जाता है। और हमारे पास कमेंट भी ऐसे आते हैं कि आप अभी तो कह रहे थे कि इलेक्शन नहीं होंगे और अभी कह रहे हो कि होंगे। तो ये हमारे ऊपर डिपेंड नहीं है, ये जैसे ही जो भी नए नियम और नए कायदे सरकार जो भी डालती है उसी के हिसाब से हम आपको न्यूज़ देते हैं। तो जो भी न्यूज़ डाली जाती है वो सारी सही और सच्ची होती है। अब देखिए, राज्य चुनाव आयोग ने सरकार को पत्र लिख दिया है। जी हाँ, ये बिल्कुल सटीक खबर है, सही खबर है कि राज्य चुनाव आयोग ने सरकार को अभी इलेक्शन करवाने के लिए पत्र लिख दिया है। पर आज ही एक न्यूज़ और आई थी कि अभी इलेक्शन नहीं होंगे, तो इस पे हम क्या माने कि सरकार क्या करने वाली है। अब देखिए, इस ऐसे ही नई अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए और लाइक भी कीजिए। अब देख लेते हैं पूरी खबर क्या है कि इलेक्शन जो है अप्रैल और मई में होने चाहिए थे। शहरी निकाय विभाग की ओर से प्रशासनिक अफसरों को फिलहाल जिम्मेदारी दी गई है, लेकिन निकायों में अप्रैल मई के में चुनाव प्रस्तावित था। कोरोना ने यहां पर भी पहिया थाम दिया था। शहरी निकाय विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव ऑफिस की ओर से जारी हुए पिछले दिनों नोटिफिकेशन में फतेहाबाद, समालखा, फिरोजपुर, झिरका, पुन्हाना, गोहाना और इसके अलावा असंध, होडल, पलवल, सोहना, तावड़ू, निसिंग, चीका, मंडी डबवाली, चरखी दादरी, झज्जर, महम, रानिया, जींद, यानी कि देख लीजिए आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इन सब के सहित 45 का में कार्यकाल पूरा हो चुका है और अब ये इलेक्शन अप्रैल और मई में हो जाने चाहिए थे। और इसके अलावा अब देखिए और खबर है कि कोविड संक्रमण की लहर अब भले ही मंद पड़ गई हो, लेकिन कोविड की दो लहरों ने स्थानीय निकाय में जो कामकाज है उसको बहुत ज़्यादा प्रभावित किया है। प्रदेश के अंदर 45 के लगभग नगर परिषद और नगर पालिकाएं इस तरह की हैं जहां पर तुरंत ही चुनाव करवाए जाने की बहुत ज़रूरत है, लेकिन कई तरह की चुनौतियों के कारण समय रहते इसमें जनप्रतिनिधियों को बागडोर सौंपे जाने में देरी हो रही है। कुल मिलाकर कुल मिलाकर क्या हो रहा है कि ये देखिए, इन सभी की बागडोर अफसरों के हाथों में चली गई है और बतौर प्रशासक दी गई है। अब haryana राज्य चुनाव आयोग की ओर से सरकार को पत्र लिखकर जहां जहां पर भी चुनाव करवाए जाने लंबित है वहां जल्द से जल्द इलेक्शन करवाए जाने के लिए कहा गया है। अब ये देखिए, बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है कि haryana राज्य चुनाव आयोग की ओर से सरकार को पत्र लिखा गया है और जहां भी चुनाव लंबित है वहां चुनाव करवाए जाने के लिए कहा गया है।
और ये बहुत बड़ी खबर है कि राज्य चुनाव आयोग ने खुद सरकार को पत्र लिखा है कि जल्दी से जल्दी इलेक्शन करवाएं। कुल मिलाकर हरियाणा चुनाव आयोग ऑफिस आयुक्त की ओर से सरकार को पत्र जाने के बाद अब प्रक्रिया तेज होने जा रही है। जी हाँ, ये बहुत बड़ी अपडेट है। इस क्रम में राजनीतिक पार्टी व इसके नेता निकाय चुनाव और पंचायत चुनाव को लेकर तैयारी में जुटे हुए हैं। इसी क्रम में भाजपा की ओर से सबसे पहले चुनाव प्रबंधन समितियों का गठन कर दिया गया है, जिसकी लिस्ट आ गई है और जो लिस्ट हमने अपने चैनल पर डाल भी दी है, आप वो लिस्ट वहां से देख सकते हैं। जो भी भाजपा की कमेटी है, नई कमेटी जो बनाई है इलेक्शन को लेकर, कांग्रेस की प्रदेशाध्यक्ष कुमारी सैलजा और नेता विपक्ष भूपेंद्र हुड्डा, नेता विपक्ष और पूर्व सीएम इनेलो से अभय सिंह चौटाला सभी इन चुनाव में देरी किए जाने के आरोप सरकार पर लगा रहे हैं। विपक्ष के सभी नेता इन चुनाव के लिए खुद व पार्टी को तैयार बता रहे हैं, लेकिन पंचायती चुनाव में लीगल पचड़ा पड़ा हुआ है और इसमें बहुत सारी याचिकाएं भी लगी हुई हैं, बहुत सारी चुनौती मिली है सरकार को पंचायत चुनाव को लेकर। और निकाय चुनाव में अड़चन कोविड के कारण पड़ी और सरकार को मजबूरी में वहां पर प्रशासक लगाने पड़े हैं और इसमें जो देरी का बड़ा कारण है वो कोरोना था। इस संबंध में प्रदेश के शहरी निकाय मंत्री अनिल विज मानते हैं कि 45 के करीब निकायों पर चुनाव होना है, लेकिन संक्रमण और कोविड के कारण इसमें कुछ देरी हुई है। विज का कहना है कि पहले लोगों की जान बचाने के लिए जिम्मेवारी हमारे ऊपर है। सभी निकायों में प्रशासक नियुक्त किए गए हैं। संक्रमण कम हो रहा है। अब आयोग की ओर से कोई सूचना आएगी तो कोई भी दिक्कत नहीं है, इलेक्शन करवा दिए जाएंगे। तो ये थी बड़ी अपडेट इलेक्शन को लेकर। तो ऐसी ही नई अपडेट पाने के लिए हमारे साथ बने रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।